इस मॉड्यूल में हम जो Types of Qualitative Data में दूसरी टाइप जिसका हमने जिक्र किया था इंटरव्यूज़, उसकी बात करते हैं। Interview एक और वाइडली यूज़ होने वाला तरीका है Qualitative Data की कलेक्शन के लिए। इसमें आप अमूमन वन टू वन फॉर्म में आप सिलेक्टेड सब्जेक्ट के साथ या जिससे Interview करना होता है उसका इंतखाब करते हैं और वन टू वन उसके साथ बैठ के गुफ्तगू करते हैं। इसका Interview जनरली वहाँ पे इस्तेमाल किए जाते हैं जहाँ आप लोगों के पर्सपेक्टिव को, वो शख्स जो आपके प्रॉब्लम से रिलेटेड है, आप उसके पर्सपेक्टिव को, उसके एक्सपीरियंसेस को, उसके बिलीव्स को डिग आउट करना चाहते हैं या अपने फिनोमेना की एक्सप्लेनेशन के लिए उससे हासिल की हुई इंफॉर्मेशन को इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो इसमें भी अब देखें जनरली स्पीकिंग इसकी भी जो सूरतें हैं वो वही हैं जो ऑब्जर्वेशन में थी। स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यूज़ होते हैं, सेमी स्ट्रक्चर्ड होते हैं, अनस्ट्रक्चर्ड होते हैं और इंटरव्यूज़ ग्रुप की शक्ल में भी किए जाते हैं जिसको आप अमूमन फोकस ग्रुप कहते हैं। स्ट्रक्चर्ड Interview उसके नाम से देखें ज़ाहिर होता है कि मैं Interview करने से पहले ही सवालात की एक लिस्ट बना के जाता हूँ। अच्छा, उन सवालात के जवाब ओपन एंडेड होते हैं लेकिन सवाल प्री डिटर्मिन्ड होते हैं। ऑब्जर्वेशन में, स्ट्रक्चर्ड ऑब्जर्वेशन में इसमें ये फ़र्क हुआ कि स्ट्रक्चर्ड ऑब्जर्वेशन में सवाल भी बना हुआ था और उसके आगे मुमकिना जवाबात भी मौजूद थे जिसमें से एक जवाब मुंतखब करना था और फिर मुंतखब शुदा जवाब की वजाहत करनी थी। यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे आपने सवालात की लिस्ट पहले से मुरत्तब की हुई है, पहले से सेट क्वेश्चंस हैं और एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट में है। फिर उन सवालात पे आप उससे जवाब रिकॉर्ड कर सकते हैं, नोट कर सकते हैं, किसी भी सूरत में किसी नरेशन की सूरत में जवाब ले लेते हैं और उस जवाब को बाद में आप इस्तेमाल करते हैं। जवाबात अमूमन स्ट्रक्चर्ड होते हैं, यानी उस सवाल के अंदर ये एक सिफत है कि उसका जवाब एक ख़ास नौइयत का ही हो सकता है, बहुत ज़्यादा स्कैटर्ड जवाब नहीं आएगा, जिसको आप जनरली कहते हैं कि ये फिक्स्ड चॉइस जवाबात हैं, यानी आपने फोर्स कर दिया एक तरह से सवाल के स्ट्रक्चर में ही कि जवाब की नौइयत महदूद कर दी। स्ट्रक्चर्ड Interview में इसका इम्कान ज़्यादा है और ये कोशिश आप करते हैं कि वो जवाब जो है वो बेशक नैरेटिव हों, बेशक डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में आएँ, लेकिन उनकी हदूद जो है वो मुकर्रर कर देते हैं।
जबकि सेमी स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यूज़ में आपने एक कोर सेट ऑफ क्वेश्चंस बनाया होता है, मेन क्वेश्चंस लिखे होते हैं, और फिर मैं ये सोच के जाता हूँ कि ये मेन सवाल उससे पूछूंगा और उस मेन सवाल के बाद अगर उसकी फर्दर वजाहत यानी जो जवाब उनकी तरफ से आएगा उस जवाब को सामने रखते हुए किसी और चीज़ की वजाहत करनी पड़ जाएगी तो मैं फिर फर्दर सब क्वेश्चन उसका एक ख़ुद से वहाँ बैठ के बना लूँगा। अब मैं इसके सब क्वेश्चंस पहले से तय करके नहीं जा सकता, क्योंकि जब किसी एक इंडिविजुअल से Interview करने गए तो उन्होंने जो जवाब दिया उस जवाब में फर्दर कौन सा सवाल होना चाहिए ये तो जवाब पे डिपेंडेंट है ना, कि जो जवाब आएगा उसी में से फैसला कर सकूँगा। तो लिहाजा पहले से सब क्वेश्चंस नहीं बनाए जा सकते। इसीलिए इसको कहते हैं कि ये सेमी स्ट्रक्चर्ड है कि मेन सवाल जो कोर क्वेश्चंस हैं मेरे वो पहले से बने हुए हैं, उनमें से हर क्वेश्चन के फॉलोअप में जो सवाल पूछने की ज़रूरत पड़ेगी वो बने हुए नहीं हैं, वो मैं मौके की मुनासबत से जवाब को सामने रखते हुए और अपने रिसर्च क्वेश्चन को सामने रखते हुए उसी वक्त उसको नया सवाल बनाता हूँ और वो उनसे पूछ लेता हूँ। ये सेमी स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यूज़ जो हैं ये प्रॉबेबली सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली सूरत है इंटरव्यूज़ के अंदर। इसके बाद अनस्ट्रक्चर्ड Interview होता है जिसमें आप कोई भी कोर सेट ऑफ क्वेश्चंस नहीं बना के जाते। आपके जहन में एक टॉपिक होता है और आप उसकी एक ओपनिंग देते हैं और उस ओपनिंग के बाद गुफ्तगू किस तरफ को चलेगी, फोकस कहाँ हो जाएगा, ये आप पहले से तय नहीं करके गए होते, बल्कि इसको बिल्कुल आपने एक ओपन एंडेड बात छोड़ा होता है, जिस तरफ को बात चल पड़ती है उसी तरफ को फिर आप सवालात करना शुरू कर देते हैं। ये Interview जब तक कोई बहुत स्किल्ड इंटरव्यूअर नहीं ले रहा होगा तो इस बात का इम्कान हमेशा मौजूद है कि बात उस तरफ को चल पड़े जिस तरफ आपकी रिसर्च का फोकस नहीं था। जब तक सवाल करने वाला ख़ुद उसी लेवल का माहिर नहीं होता जिस सब्जेक्ट के बारे में वो सवाल करने जा रहा है दूसरे से या जिससे बात कर रहा है उसी के मयार की अंडरस्टैंडिंग नहीं रखता, तो इस तरह के इंटरव्यूज़ को अपने सवाल के इर्द गिर्द फोकस रखना एक बहुत बड़ा चैलेंज है। इसकी फ्लेक्सिबिलिटी इसका एडवांटेज है और इसकी फ्लेक्सिबिलिटी ही इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज भी हो सकता है।
फिर इसका एनालिसिस उससे बड़ी एक स्किल है अनस्ट्रक्चर्ड Interview में। और एक और सूरत जो Interview डेटा की हो सकती है वो ग्रुप इंटरव्यूज़ है, जिनकी एक पॉपुलर फॉर्म फोकस ग्रुप है, जहां आप एक इंडिविजुअल से बात करने की बजाय आप मल्टीपल इंडिविजुअल्स को इकट्ठा बिठा लेते हैं जो कि अपने मर्तबे में एक दूसरे से फ़र्क हो सकते हैं, अपने उस सब्जेक्ट से रेलेवेंस में एक जैसे होते हैं। और फिर आप एक सवाल करते हैं और उस सवाल पे मुख्तलिफ़ लोगों के पर्सपेक्टिव इकट्ठे कर लेते हैं। उसी सवाल पे मसलन मैं स्कूल की परफॉर्मेंस पे कोई रिसर्च कर रहा हूँ और मैंने एक फोकस ग्रुप किया जिस पे मैंने हेड टीचर को, टीचर्स को, सेक्शन हेड्स को, बच्चों को, पेरेंट्स को बिठा लिया और उस फोकस ग्रुप के अंदर अब मैं पहले बात ये देखना चाहता हूँ कि स्कूल सेफ़ हैं या नहीं है। तो मैंने ये क्वेश्चन फ्लोट किया स्कूल सेफ़ होने के बारे में, तो इस पर टीचर का अपना पर्सपेक्टिव है, हेड टीचर का अपना है, पेरेंट्स का अपना है, बच्चों का अपना एंगल है देखने का। हर आदमी अपने एंगल से उसका जवाब देता जाएगा और मैं रिकॉर्ड करूँगा। जिस इसमें वन टू मैनी वाली सिचुएशन है, इंटरव्यूअर एक है, Interview किए जाने वाले लोग मुख्तलिफ़ हैं और मुख्तलिफ़ पहलुओं से रोशनी डालेंगे, तो इसको आप अमूमन ग्रुप Interview कहते हैं या बहुत स्पेसिफाइड फॉर्म में फोकस ग्रुप कहते हैं। सो ये चार मुख्तलिफ़ सूरतें मैंने आपके सामने रखी Interview डेटा कलेक्ट करने की। इन ये आप इनको Types of Qualitative Data में गर्दान सकते हैं।